चलिए आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे The Eight Fold Path. हमने कहाँ से शुरू किया कि there are 3 jewels of Buddhism, Buddha, धर्म और संघ। फिर हमने 4 नोबल ट्रुथ्स की बात की। पहला क्या है कि जीवन में दुख है। दूसरा है कि इस दुख का कारण है। तीसरा है कि इस दुख से छुटकारा मिल सकता है, दुख से निर्वाण पॉसिबल है। और चौथा है उसके लिए आपको 8 चीज़ें करनी होंगी। और देखिए यहाँ पे ये जो मैंने 8 चीज़ें आपको दी हैं, ये जो ओरिजिनली हैं ये पाली में हैं, उसके बाद उनका हिंदी ट्रांसलेशन हुआ है, ये इंग्लिश ट्रांसलेशन है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको ये जो 8 हैं ये कहीं जगह पे थोड़े अलग-अलग मिले इनके नाम, क्योंकि ये ट्रांसलेटेड है, हर किसी ने ज़रूरी नहीं है कि उसी शब्द का प्रयोग किया है। जैसे यहाँ पे एक दिया हुआ है सबसे ऊपर आप देखें राइट व्यू, तो कहीं पर इसको राइट व्यू दिया है, कहीं पर इसको राइट अंडरस्टैंडिंग दी है, और जैसे राइट माइंडफुलनेस दिया है, कहीं पे दिया है राइट माइंडफुलनेस, कहीं पे दिया है राइट मेडिटेशन, कहीं पे दिया है राइट awareness. तो कंफ्यूज मत होइए कि ये शब्द है तो शब्दों के साथ हमें नहीं अटकना है। यहाँ पर हमें समझना है कि कहना क्या चाहते हैं बुद्ध, क्या मैसेज दे रहे हैं, उनकी शिक्षा क्या है। तो हम इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेते हैं। जैसा मैंने पहले कहा कि ये जो आठों हैं, ऐसा नहीं है कि आपको 1 2 3 4 ऐसे सीक्वेंस में चलना है। जैसे बहुत सारी चीज़ों में हम लोग सीक्वेंस में चलते हैं, यहाँ पर ऐसा सीक्वेंस नहीं है, ये सब इकट्ठे होते हैं, सब के सब। तो हम शुरुआत करते हैं राइट व्यू से। राइट व्यू या हम जैसे मैंने बोला हम इसको राइट अंडरस्टैंडिंग भी बोल सकते हैं कहीं पे। तो यहाँ पर जो एक मत है इसमें कि किस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग, किस चीज़ को समझना है, या राइट अंडरस्टैंडिंग मतलब सही समझ, किस चीज़ की सही समझ। तो यहाँ पे बुद्धिज़्म में बताया गया है ये 4 नोबल ट्रुथ्स की सही समझ। देखिए किसी और चीज़ की सही समझ नहीं, कि क्या सच में मैंने ये जो 4 नोबल ट्रुथ्स बताए गए हैं इनकी मुझे समझ आ गई है। और आपको लगेगा हाँ इसमें समझने में क्या है, इसमें तो ये तो कितना आसान है, यही तो बता रहे हैं जीवन दुख है, हाँ दुख है और दुख का कारण है और दुख से हम छुटकारा पा सकते हैं, इसमें और क्या समझना है, है ना। हम लोग एक ऐसा समझेंगे।
तो इसमें थोड़ा सा डीपर जाने की ज़रूरत है कि जैसे मैंने बोला कि ज़्यादातर ज़्यादातर लोग जब दुख को देखते हैं तो उनको एक अपना छोटा सा पर्सनल, उनका जो उस समय का मोमेंट्री टेम्पररी वो जो दुख होता है वो उसमें उलझे रहते हैं कि इस समय मेरे ऊपर क्या दुख है। अगर सपोज़ मेरी इस समय कोई शरीर में कष्ट है तो मैं उस कष्ट में ही, उस कष्ट में ही घुसा हुआ हूँ, उसी में मेरा, मुझ-, मुझे है कि मेरा ये शरीर का कष्ट दूर हो जाए। अगर मेरे पास धन की कमी है तो मुझे क्या फोकस है कि मेरा बस ये धन की कमी मेरी पूरी हो जाए, मुझे धन मिल जाए। अगर मुझे प्रेम नहीं मिल रहा तो मुझे है मुझे बस प्रेम मिल जाए किसी से। तो यहाँ पे दुख को समझना कि ये छोटे-छोटे कारणों में मत जाओ कि मुझे धन नहीं मिल रहा, मुझे पीड़ा है, मुझे प्रेम नहीं मिल रहा। नहीं, राइट व्यू, सही समझ क्या है कि दुख है, दुख मतलब ये बहुत बड़ी चीज़ है, आप इसको छोटे से उसको नहीं देखो। और इस दुख का क्या कारण है, उस कारण को समझना और फिर उस दुख को दूर करने की चेष्टा करना। कि हम ये नहीं कि बस एक दुख मेरा पूरा हो जाए, नहीं, ये छोटे दुख से मुक्ति नहीं, दुख से ही मुक्ति हो जाए, सारे दुख। तो बुद्ध हमें जो रास्ता बता रहे हैं वो कह रहे हैं तुम्हारा छोटा मोटा दुख नहीं, तुम सारे दुखों से मुक्त हो जाओ। मैं तुम्हें ऐसी चीज़ बता रहा हूँ कि तुम्हारे सब दुख समाप्त हो जाएंगे। देखो, मुक्ति दुख से तो हम सब चाहते हैं, है ना। जो शरीर की पीड़ा से भी मुक्त होना चाहता है, चाहता तो मुक्त ही होना है दुख से। जिसको प्रेम नहीं मिल रहा वो अपने अकेलेपन के दुख से मुक्त होना चाहता है। जिसको पैसा नहीं मिल रहा वो गरीबी के दुख से मुक्त होना चाहता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, उससे पहले एक दिया गया है इस वाले दुख से मुक्त, इस वाले दुख से नहीं, बुद्ध कह रहे हैं दुख से। तो तुम्हारी समझ किस चीज़ में होनी चाहिए कि ये दुख है ही क्यों। तो अगर पहला नोबल ट्रुथ समझ में आएगा तभी आप दूसरे पे जाएंगे कि अच्छा क्यों है, मेरे सारे दुखों का कारण क्या है। तो क्या बताया गया है यहाँ पे, इच्छाएं, इच्छा, इच्छा आपके दुखों का कारण है कि, और मैं क्यों, फिर हमें जानना होगा आगे कि क्यों ये मेरी इच्छाएं आ रही हैं, कैसे मुझे इन पे काम करना है, कैसे मुझे इनसे मुक्त होना है। तो ये है राइट व्यू, राइट अंडरस्टैंडिंग। आपका अगर कोई अलग मत हो या आपको कुछ इसमें कोई त्रुटि या कुछ लगे कि नहीं ठीक है तो ज़रूर करेक्ट करिएगा। उसके बाद है राइट इंटेंशन। मुझे अभी दिमाग में नहीं आ रहा, संकल्प या मोटिव, इंटेंट या इच्छा, मकसद। हाँ जी, कि मकसद क्या है जो हम मोटिव बोलते हैं। तो पहले सही समझ, उसके बाद कि मैं जो भी कार्य करता हूँ या करती हूँ उसका मकसद क्या है? क्या मुझे सिर्फ यहाँ पर कोई एक छोटा सा मकसद पूरा करना है या फिर अब दुखों से मुक्ति पाना है? क्या मैं बस एक छोटे से दुख से मुक्ति पाना चाहता हूँ या फिर मैं सच में सारे दुखों से ही मुक्ति पाना चाहता हूँ? इंटेंशन के साथ एक और जो शब्द कई जगह पे आपको देखने को मिलेगा, जो Eight Fold Path, जैसे मैंने बोला ना कई लोगों ने अलग-अलग किए हैं, तो वहाँ पे उन्होंने राइट रिजॉल्व भी बोला है या फिर संकल्प, कि मेरा संकल्प क्या है। जैसे कोई ऐसा हो सकता है बोले कि संकल्प है कि मैं अहिंसा में रहूं, कोई बोलेगा संकल्प ये है कि मुझे मोक्ष चाहिए, कोई बोलेगा संकल्प ये है कि मुझे बुद्ध का जो बताया हुआ मार्ग है उस पर चलना है। तो ये जो इंटेंशन है ये आपकी क्या रहेगी आपके हिसाब से? तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो हमारा मकसद है वो ये होगा कि हम अध्यात्म के रास्ते पे या बुद्ध के बताए हुए रास्ते पर चलते जाएं और हमारे जितनी भी इच्छाएं हैं या हमारे जितने भी बंधन हैं हम उनसे मुक्त हो जाएं। तो ये हो जाएगा, ये मैं अपनी तरफ से आपको बता रही हूँ, पर आपका क्या राइट इंटेंशन यहाँ पे होगा ये आपको अपने हिसाब से देखना होगा। ये हर उसमें आपको अलग-अलग मिलेगा। आपको पहले सही समझ, आपकी सही समझ है और उस समझ के हिसाब से आप अपना क्या इरादा बनाते हैं, क्या मकसद बनाते हैं। फिर हम तीसरा लेते हैं राइट स्पीच। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। वैसे अगर हम देखें जो हमारे पतंजलि के यम नियम हैं वो भी इसमें आ जाते हैं अष्टांग योग के। तो राइट स्पीच में सबसे पहली बात जो दिमाग में आती है वो आती है क्या कि झूठ नहीं बोलना, डू नॉट लाई। और हम झूठ बोलते क्यों हैं? अपना फ़ायदा करने के लिए। और अगर मैं अपने फ़ायदे का सोच रहा हूँ या फिर मैं अपने नुकसान को बचाना चाह रहा हूँ तो यहाँ पे क्या आ गई? इच्छा आ गई कि मेरी इच्छा ये है। तो फिर, और हमने क्या जाना है फोर नोबल ट्रुथ्स में कि इच्छा ही हमारे दुखों का कारण है। तो अगर हम उसको भी समझेंगे ठीक से तो ऑटोमेटिकली नेचुरली हमको ये समझ में आएगा कि झूठ नहीं बोलना है। फिर आ जाता है कि कोई भी ऐसे शब्द नहीं बोलना जिससे दूसरे का नुकसान हो या दूसरा हर्ट हो या दूसरा हार्मफुल। अब यहाँ पे क्या आ जाती है इंटेंशन, कि हम किस इंटेंशन से बोल रहे हैं। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आपने कुछ बोला, आपकी जो इंटेंशन है वो बिल्कुल सही थी, लेकिन फिर भी किसी दूसरे को बुरा ही लग गई आपकी बात। आपने सच बोला, कई बार लोगों को सच भी सुनना अच्छा नहीं लगता है, है ना, हम ये सब भी जानते हैं कि अगर हम, और कई बार हम इसलिए भी नहीं बोलते हैं या झूठ बोलते हैं, हमें लगता है नहीं दूसरा हर्ट हो जाएगा उस चक्कर में। हाँ, तो उसमें चुप रहना ठीक है, चुप रहिए बजाय झूठ बोलने के। और सबसे अच्छी चीज़ इस बारे में हम कई बार बात कर चुके हैं जो स्पीच की आती है, वो होता है कि जहाँ तक हो सके चुप रहें।
जितना हो सके हमेशा सोचें बोलने से पहले, क्या ये बोलना ज़रूरी है, क्या सच में, क्या अगर मैं ये नहीं बोलूं तो भी चलेगा, या बोलना सच में ज़रूरी है। और आप देखेंगे कि 90% होगा कि इसको बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, जो आप बोलना चाह रहे हो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है वो बात करने की आपको। फिर हम देखते हैं कि क्या मैं जो बोलने जा रहा हूँ, क्या मुझे पक्का पता है कि ये सत्य ही है, ये सच है? What I am going to say is that really the truth? और फिर से आप देखेंगे जब आप ये अवलोकन करेंगे कि बहुत बार आपको नहीं पता होता वो सत्य है कि नहीं है। शायद सुनी सुनाई बातें होती हैं, किसी ने बोला है और आपने सुना है और हम आगे पास ऑन कर देते हैं। ज़्यादातर गॉसिप ही होती है और उसका कोई मतलब नहीं होता, हमें बिल्कुल पता ही नहीं होता ये सत्य है कि नहीं है। तो पहला कि क्या ये बोलना ज़रूरी है, दूसरा क्या ये सत्य है, और तीसरा अगर मैं सामने वाले को ये बात बोलूं तो क्या उससे उसको लाभ होगा, क्या उसको कोई फ़ायदा होगा उससे सच में ये मेरे बोलने से। और अगर आप ये तीनों चीज़ें हमेशा दिमाग में रखेंगे, आप देखेंगे कि आपकी बहुत सारी बातें समाप्त हो गई हैं, अब कुछ कहने को बचा ही नहीं है। इतना कम बचेगा कहने के लिए कि बस आप साइलेंस में ही चले जाएंगे, शांत ही हो जाएंगे। और वो जो शांत, जब आपका चित्त शांत हो जाता है और फिर जो भी शब्द निकलते हैं वो सही ही होते हैं। हमारी तीन चीज़ें हो गई, सही समझ, सही संकल्प या सही इरादा, और फिर सही, सही वाणी। एक और ले लेते हैं, राइट एक्शन। तो राइट एक्शन क्या हुआ? सही कार्य, सही कर्म। अगर हम इन सब चीज़ों पर ध्यान दे रहे हैं, अगर मेरी समझ सही है, अगर मेरा इरादा सही है, अगर मेरी वाणी सही है, और वाणी से भी तो हम कर्म करते हैं, कर्म सिर्फ हम शरीर से थोड़ी करते हैं, और आजकल के ज़माने में तो वाणी से सबसे ज़्यादा कर्म होते हैं, है ना। तो कर्म कि मैंने जो भी कर्म किया वो सही है कि नहीं। अब वही अगर हम जो हमने वाणी पे चीज़ लगाई वो हम यहाँ पर भी वही तीनों रूल्स अप्लाई कर सकते हैं कि क्या जो मैं करने जा रहा हूँ या जो मैं करना चाहता हूँ, क्या वो ज़रूरी है करना, क्या वो करना ज़रूरी है, क्या वो करने से दूसरे का फ़ायदा होने वाला है या मेरा फ़ायदा होने वाला है। मेरा फ़ायदा मतलब यहाँ पर जैसे बहुत सारे कर्म हमें शरीर के लिए करने होते हैं, तो ये शरीर की बात हो रही है कि जैसे आपको खाना खाना है, नहाना है, या अपने शरीर के जो भी कार्य करने हैं वो भी तो एक्शंस होते हैं। और फिर हम इसके अंदर एक्शंस ले सकते हैं, जैसे आप हर कोई एक अपने लिए भी बना सकता है, आप लोग एक अपनी लिस्ट बना सकते हो। जैसे कई लोग वो करते हैं कि हाँ हम किसी को भी हम मारेंगे नहीं, नो किलिंग, या किसी को इंजर नहीं करेंगे, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, कुछ ऐसा नहीं करेंगे कि दूसरे का नुकसान हो जाए। या फिर राइट एक्शन में आ जाता है कि जो भी चीज़ दूसरे ने नहीं दी है हम अपने आप नहीं लेंगे। ये बड़ी, ये लगेगा कि अरे ये तो बहुत छोटी सी बात है, लेकिन इसमें भी कभी गड़बड़ होती है कि क्या किसी ने जो दूसरे ने वो चीज़ हमें नहीं दी है, क्या हम वो ले रहे हैं? और ये चीज़ों में ही नहीं है, ये ज्ञान में भी हो सकता है, ये किसी और चीज़ में भी हो सकता है, ये किसी की परमिशन हो सकती है कि बिना किसी के दिए हमने खुद ही अपने आप ले ली। तो वो भी कि वो मेरे जो एक्शंस हैं इस पे पूरा ध्यान रखना। फिर यहाँ पे जो हम बुद्ध ने क्या बोला है कि दुख का कारण है इच्छा। तो क्या मेरे सारे कर्म अपनी इच्छाओं की ही पूर्ति के लिए हो रहे हैं? जो मेरे इस शरीर और मन की इच्छाएं हैं क्या उन्हीं की पूर्ति के लिए हो रहे हैं, या मेरे जो कर्म हैं इन इच्छाओं से मुक्त होने के लिए हो रहे हैं? है ना। दो तरह के कर्म हो सकते हैं। एक कर्म जहाँ पे मैं सिर्फ इच्छा, एक के बाद एक अपनी इच्छा ही पूरी करता जा रहा हूँ। आज मुझे इच्छा है कि मेरे पास एक बड़ी गाड़ी हो, फिर एक इच्छा है मेरे पास एक बड़ा बिजनेस हो, अभी एक फैक्ट्री हो, अभी दो फैक्ट्रीज हों, अभी मेरे पास एक मकान है, दो मकान हो, ऐसा हो मैं यहाँ घूमा हूँ, अभी मैं वहाँ भी घूमूँ। तो क्या मेरे सारे एक्शंस सिर्फ अपनी इच्छाएं पूर्ति, इच्छा पूर्ति के लिए हो रहे हैं, या मेरे एक्शंस इन इच्छाओं से मुक्त होने के लिए हो रहे हैं? तो ये चार पांच चीज़ें हम राइट एक्शन के अंडर ले सकते हैं। फिर इनमें थोड़े से नियम आ जाते हैं और यहाँ पर नियम दिए नहीं जाते। ये कुछ देखिए, कुछ मार्गों में ऐसा होता है कि आपको वो नियम guru देते हैं राइट एक्शंस में, जिसमें कुछ ऐसा भी हो सकता है कि आपको भोजन किस तरह का करना है। कुछ मार्गों में ये अनिवार्य होता है कि आप हर तरह का भोजन नहीं खा सकते। जैसे हो सकता है आपके लिए उसमें नॉनवेज अलाउड नहीं हो, और आप सबने ही सुना होगा कुछ ऐसे हैं जहाँ पे आपको प्याज लहसुन अलाउड नहीं होता। इसमें भी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हमें ये करना चाहिए या ये नहीं करना चाहिए। तो ये वाले एक्शंस आपके मार्ग के हिसाब से होंगे, आपके guru द्वारा बताए जाएंगे। और कुछ मार्गों में है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप खाते क्या हो, तो वहाँ पर खाने के एक्शंस नहीं होंगे, लेकिन और कोई एक्शन हो सकता है। अब जैसे हम जब kriyayoga की बात करते हैं तो वहाँ पर एक्शन क्या है, आपका क्रिया करना, कि आप रोज़ क्रिया करें, तो ये आपका सही एक्शन है। What is the right action? That you do kriya every day. So these things will differ from person to person. आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि हम जब इस चीज़ को इसका डिस्कशन कर रहे हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो व्यक्तिनिष्ठ होंगी एक व्यक्ति के लिए। यहाँ पे अगर पचास लोग भी हम हैं, हो सकता है हम पचासों लोगों के लिए वो जो सही एक्शंस हैं वो अलग-अलग हों। किसी के लिए सही एक्शन होगा कि उसको नॉनवेज नहीं खाना, किसी के लिए सही एक्शन होगा दूसरे की मदद करना, किसी के लिए सही एक्शन होगा मेरी साधना को करना, किसी के लिए कोई और होगा। तो वो सब सबके लिए अपने मार्ग और guru के हिसाब से अलग हो जाएंगे। तो हमें खुद ये तय करने होंगे या हमें अपने guru से समझ के ये तय करने होंगे कि मेरे लिए क्या राइट एक्शन है। जस्ट क्योंकि एक कोई ये काम कर रहा है, ज़रूरी नहीं है कि मेरे लिए भी वही है। बहुत सारे राइट एक्शंस हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ दो चार ही डिफाइंड हैं कि यही राइट एक्शंस हैं। हाँ, एक चीज़ जो कॉमन आती है राइट एक्शन में, वो आता है नॉन वायलेंस, अहिंसा, कि हम जहाँ तक हो सके कोई भी कार्य ऐसा ना करें जिससे हम दूसरे को चोट पहुंचाएं, चाहे शारीरिक चोट या फिर मानसिक चोट। तो ये हुए आज हमने डिस्कशन किया है चार पे। किसी के कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिए। काजल ने पूछा है मेडिटेशन में बॉडी पार्ट्स पर फोकस क्यों करते हैं? मेडिटेशन की शुरुआत है, वो उसकी तैयारी है। तो क्या होता है, जब भी हम शरीर के अलग-अलग अंगों में ध्यान देते हैं तो शरीर बहुत रिलैक्स हो जाता है और काफ़ी साधकों की ऐसी भी एक स्थिति आ जाती है कि आपको शरीर उसके बाद महसूस भी नहीं होता। आपकी ऊर्जा इतनी बढ़ जाती है, शरीर इतना रिलैक्स हो जाता है कि आपको फील भी नहीं हो रहा होता कि शरीर है। और वो एक बहुत उच्चतम स्थिति होती है ध्यान करने के लिए। तो अगर आप सोचें कि जो हम ध्यान घुमा रहे हैं वही ध्यान है, नहीं, वो ध्यान नहीं है, वो ध्यान की तैयारी है। ध्यान तो असल में वो भी नहीं है जब हम करते हैं, जब हम कुछ भी कर रहे हैं वो भी ध्यान की तैयारी ही है। ये सब कुछ इसलिए है कि एक दिन ये सब करते करते, कहते हैं ना कि बूंद बूंद घड़ा भर जाता है, करते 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 एक समय ऐसा आ जाए जब ध्यान लग जाएगा। और ध्यान कब पता लगेगा? ध्यान लगा जब आप नहीं रहोगे, ध्यान जब ध्यान करने वाला नहीं रहेगा तब होगा असली ध्यान। काजल ने लिखा है साधन को साध्य नहीं मानना है। बिल्कुल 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 सही बोला आपने। तो चलिए शुरू करते हैं सेकंड, दूसरे ध्यान की तैयारी। आप लोग फिर से अपनी अपनी पोजीशन ले लीजिए, जहाँ पर भी आपको बैठना है एकदम रिलैक्स हो जाइए, बैठ जाइए। इंश्योर करिए कि आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी हो।
या तो आप पालथी में बैठें या फिर अगर पैर सीधे करके बैठ रहे हैं या नीचे हैं, जैसे कुर्सी पे बैठे हैं, तो आपके पैर ज़मीन को छू रहे हों तो बहुत अच्छी बात है। साहिल का बीच में एक प्रश्न आया है, क्या शरीर पर ध्यान केंद्रित करने से उन अंग में प्राण का संचार होता है? बिल्कुल बिल्कुल सही बोला साहिल आपने। तो प्राण ऊर्जा वहाँ पर बढ़ती ही है। Whatever we pay attention to that expands. आपने शायद सुना होगा, जिस भी चीज़ पर हम ध्यान केंद्रित करते हैं वहाँ पर उसका एक्सपेंशन होता है, उसका, उसकी बढ़ोतरी होती है, तो हमारी प्राण ऊर्जा भी बढ़ती है। बिल्कुल। अभी हम बस सिर्फ दो तीन मिनट के लिए ही शरीर को, ध्यान को शरीर में घुमाएंगे बस, और उसके बाद हम सीधा जो ध्यान की जो सेकंड पार्ट है ध्यान का, उसमें उतरेंगे। तो शुरू करते हैं। एक बार आप अपने शरीर का ऊपर से नीचे तक एक स्कैन कर लीजिए, देखिए सब ठीक है, रिलैक्स्ड है ना, कोई पार्ट टेंस तो नहीं है। थोड़ा सांसों पे ध्यान दीजिए, देखिए सांस कैसी चल रही है। बदलना नहीं है सांस को, बस देखना है सिर्फ। देखिए मन में कुछ विचार, परेशानी तो नहीं चल रही है, उसको फिर से पार्क कर दीजिए। ज़्यादा नहीं, अब तो पंद्रह बीस मिनट की बात है, उसको बोलिए आते हैं तेरे पास, अभी तुम भी आराम करो, थोड़ा सा साइड में हो जाओ। चलिए अपने शरीर में ध्यान घुमाएंगे थोड़ा सा, मेरी आवाज़ के साथ रहिएगा। अब हम ध्यान को ले जाएंगे अपने पाँव के पंजों में, दोनों पाँव के पंजे, नीचे के पैर, घुटने, दोनों जांघें, थाइज, दोनों हिप्स, आपका पेट और पीछे की पीठ, कमर और पीछे की पीठ, चेस्ट और पीछे की पीठ, दोनों कंधे एक साथ, दोनों ऊपर की बाहें एक साथ, नीचे की बाहें, दोनों हाथ, गर्दन, ठोड़ी, दोनों गाल, दोनों कान, नाक, दोनों आँखें, माथा, ऊपर का सर। अब पूरे शरीर का ध्यान एक साथ। शरीर और मन एकदम शांत। अब हम दूसरा भाग शुरू करेंगे। आज बुद्ध पूर्णिमा है। बुद्ध की चेतना नीचे आती है, हमने जाना है, हमने महसूस किया है उस चेतना को अपने अंदर। तो अब हम, पहले हमने उस चेतना को अपने अंदर उतारा, अब आपको कल्पना करनी है कि जितने भी लोग हैं, शुरू करिए अपने घर के लोगों से। आपको बस कल्पना करते जाना है एक एक करके धीरे धीरे कि हरेक के अंदर वही बुद्ध की चेतना है या वो बुद्ध हैं। आप देखिए उन सब में, पहले अपने घर के आसपास के लोगों से शुरू करिए एक एक करके, और आप ये फटाफट कर सकते हैं। पहले हमने जब अपने लिए किया था तो हमने धीरे धीरे उस चेतना को उतारा था। बस आप देखिए जितना आपको सही लगे उस तेज़ी से कि उन सब में वो बुद्ध चेतना उतर रही है। आपके घर के मेंबर्स, एक एक करके करते जाइए।
आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, आपके फ्रेंड्स, जिन जिन लोगों में आप देखना चाहते हैं करते जाइए, सब में बुद्ध की चेतना उतारते जाइए। आप चाहें तो ऐसी भी कल्पना कर सकते हैं कि जैसे सब बुद्ध होते जा रहे हैं। और जब मैं कल्पना करती हूँ तो जो बुद्ध के सर का ऊपर का हिस्सा होता है ना, बाल, वो इमेजिन करने से तो बहुत आसान हो जाता है। जैसे सबके सर वैसे ही होते जा रहे हैं। आपके पति या पत्नी, बेटा बेटी, बहू, पेरेंट्स, भाई बहन, जो भी हैं, देखते जाइए, सबके सर पे सब बुद्ध हो रहे हैं, सबके सर बदल गए हैं। जितने लोगों के बारे में सोच सकते हैं करते जाइए, सब बुद्ध हैं, सब बुद्ध। आप अपने पेट्स को भी ले सकते हैं। अब आपके सब जानकार हो गए हों जिनको आपने बुद्ध बना दिया, तो अब और कल्पना को थोड़ा सा बढ़ाइए। जिनको भी आप थोड़ा सा भी आपको ध्यान हो, आपके पड़ोसी हैं, आपके सोसाइटी में लोग हैं, इधर उधर सबको देखिए। आप थोड़ा तेज़ी से करिए, अब उन सबको भी बुद्ध बना दीजिए। जिसका ध्यान आपको आ जाए, किसी ने आपके घर काम किया था, कोई आपके घर प्लम्बर आया था, कोई इलेक्ट्रिशियन आया था, किसी रेस्टोरेंट पे आपने जाके खाना खाया था, जिसके भी बारे में आप सोच सकें, सब में बुद्ध की चेतना उतार दीजिए और बुद्ध बना दीजिए उन्हें।
अब थोड़ा और आगे चलते हैं। अब ऐसा देखिए, कल्पना करिए कि इस दुनिया में जितने लोग हैं, चाहे आप उनको जानते हैं या नहीं जानते हैं, सब बुद्ध हो गए हैं, सब के सब। कोई ऐसा है ही नहीं जो बुद्ध ना हो। मनुष्य भी और जानवर भी, सब बुद्ध। कल्पना करिए, देखिए, सिर्फ जहाँ देख रहे हैं, जैसे हमें भीड़ नज़र आती है ना, जहाँ देखते हैं बस वही बुद्ध के सर नज़र आ रहे हैं। और बात तो सच है, सब बुद्ध हैं ही, सब बुद्ध हैं, बस पता नहीं है। कोई अपने आप को बुद्धू मान के बैठा है, कोई बुद्धिमान मान के बैठा है, ये जाने बिना कि वो बुद्ध हैं। तो हम उनको बुद्ध ही देखेंगे। चलिए, बहुत अच्छे, मेरे ख्याल से अब सब देख पा रहे होंगे अपनी कल्पना में बुद्ध के ही सर हर जगह, बुद्ध की ही चेतना हर जगह। हम बुद्ध को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं इस चेतना को जितने भी जीव जंतु मनुष्य प्राणी इस जगत में हैं, सब में अपने आप को उतारने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। और अब आप फिर से हल्का सा अपने शरीर में आ जाइए वापस, अपना ध्यान वापस शरीर के अंदर, थोड़ा सा हाथों पैरों की उंगलियों को हिलाएं, हाथों को दोनों रब करें, आंखों पे रख के, और आंखें खोल लीजिए। अब आप उठ सकते हैं। और अब सबका होमवर्क क्या है कल रात के सेशन तक? अब आप जितने लोगों को देखिए, अभी 24 घंटे आपको ये बिल्कुल ये मान के चलना है, जितने लोगों से मिलेंगे, बात करेंगे, सोचेंगे, वो बुद्ध ही हैं, आपको उन्हें बुद्ध ही देखना है।
जो नज़र आए आपको, जिससे बात हो, जिसके बारे में सोचो, विचार आए, बस बुद्ध। एक दिन के लिए आपकी नज़र में हर कोई बुद्ध ही रहना चाहिए। तो चलिए, आज हमारी बुद्ध पूर्णिमा की शुरुआत हो गई। ये चलता रहेगा, 24 घंटे हम इसी ध्यान में रहेंगे और कल फिर से मिलेंगे रात के 9 बजे। आप सबका आज के सत्र में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.